ये रादा कृष्णा के स्वरूप में बनाए है और कार्तिक जी इसी प्रकार से यहां पर गया है तो कोशिश करता हूँ ठीक स्याथ यह भी है लगवागार से दस फीट वाली मूर्ति यह दिखिए बहुत बड़े कान के साथ में बनाएगी है कि नमश्कार दोस्तों कैसे आप सब मैं राजन तुमार आप सबने का स्वागत करते हूं मेरे यूट्व चैनल राजन तुमार व्लॉग में दोस्तों आज मैं आया हुआ हूँ राइपूर के माना केम्प में जहां पर अभी बहुत सारे मूर्तियां का निर्मान किया जा रहे जैसे आप मेरे पीछे देख रहे हैं यहां एक मूर्ती है ऐसी एक मूर्ती कला केंदर में हम मौजूद है इसका नाम है श्री शाई मूर्ती कला जो की रवी सरकार की के यहां के मूर्ती कार है रवी सरकार तो चलिए चलते हैं हम यहां की मूर्ती देखते हैं और यह भी बहु प्रफिकेशन बेल जरूर दबाएं ताके मेरे आने वाली वीडियो आपको सही टाइम पर आपको मिल सके इसके लावा आप मुझे इस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों अंदर चलते हैं और यह मुर्ति देखते हैं तो देखिए दोस्तों यहां कि बाई कि श्रिभे साहिए मुर्ति कलाकेंद्र मुर्तिकार रवी सरगार जी मुठार ये अब ये अदर चलते हैं यू निक और बड़ी-बड़ी मुर्तियों के लिए जाने जाते हैं ये तो बहुत सुन्दर मूर्टियां कि लंदी महाराज भी है यहां पर बन रहे हैं अभी लिपाल गनेश है अभी इनका काम चल रहा है अब गनेश जी की मूर्टि है जटाओं वाले जो की माकाली के साथ में है अब आपन अब बड़े गनेश जटाओं वाले इसके खाम चल रहा है अब आट से दस प्रिट की मूर्टि अब यह शंकर भागवान के अलतार में हैं मूर्टि बनाई गई है उनकी नंदी महाराज बहुत कुस्से में नजल आ रही है कि गनेश जी के सिक्स पैक्ष के साथ में है अनमायन जी गनेश जी और कार्तिक जी को कि अपने कंदे पर बैठाए हुए हैं दोनों के बहुत बड़े गनेश जी है लगबक साथ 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 फिट के खूप सारी मूर्थियां है यह देखिए एक एक करके आपको सारी सारी मूर्थियां दिखाऊंगा कि यह देखिए अजय करनेश जी मूर्थ बैठे हुए हैं आप बहुत संदर गनेश जी है अब हो संदर इस तरप में भी ऐसी गनेजी बहुती सुंदर इनका सिंगासन है गनेज जी भी बहुत सुंदर बनाएं गए यहां पर मुर्ती इस प्रकार आगे और चलते हैं दो-दो मुशक हैं और कार्टिक जी हैं और गनेज जी खेल रहे हैं यह गनेज जी है जो कि कृष्ण राधा के यह में उनको बनाया गया है यह देखिए अगरेज जी यह लगभग चार सब चार फिट के हैं कि यह और गनेज जी में आजाते हैं यह लगभग साथ फिट में है यह गनेज जी बहुत ही सुंदर गनेज जी खाली का नाक के उपर गनेज जी बैठे हुए हैं उनको पकड़ के द्वस्त कर रहे हैं इस प्रगार से आगे और चलते हैं इस प्रगार के देखे दोस्तों बहुत ही सुंदर कलाकृती है यह हंस पर बैठे मोर पर बैठे हुए है गनेज जी गनेज जी है और कारतिक जी इस प्रकार से यहां पर सिंगासन में बैठे हुए गनेज जी कि आगे देखते हैं यह शंकरमादेव के इस रूप में बनाये गया गनेज जी को कि यह राधा-क्रिष्ण के रूप में बनाये गए गनेज जी है धिकिए कि करवान के रूप में है कि यह देखे यह देखिए गरूर की उपर बैठे गुए है गनेज जी बहुती संदर संदर यह गनेज जी है किसान की तरह है तो अलग-अलग भिन नभीन रूप में यहां पर बनाया गया है गनेज जी के मूरतियों को यह देखिए माता जी के साथ में है यह देखिए तिनमक वाले गनेज जी जो की हंस के साथ में बैठे गुए है अपने सिंगहासन पर इधर आगे और भी है एक बड़ी मूर्थी बहुत सुन्दर सभीवे काम अभी चालू है पुट्टी लग रहा है फिनिशिंग हो रही है इसके बाद में लगवग आट से दस दिन के बाद में यहां इस पर कलर का काम चालू होगा क्योंकि बीस से बाइस दिन ही बाकी है गनेश चतूर्थी के लिए गनेश बैठाने के बहुत सुन्दर सब्सक्राइब अगली मूर्थी आई है अगली मूर्थी आई है हाथी पर बैठे हुए है शमा करें है कि फिनिशिंग का काम चल रहा है कि जाएगे चलते हैं कि बहुत संदर लगवगा गाट पिटके मूर्थी इस तहार कि यहां पर दी यहां पर दी यहां करूर के उपर बैठे हैं गनेज जी इस अब आट सर दस फिट वाली मूर्थी आ है बहुत बड़ी-बड़ी कि यहां तो कि कोशिश करता हूं ठीक से आपको दिखा सकों गनेज जी भी किको बहुत बड़ी-बड़ी मूर्थी है यहां पर अब आगर से यह भी है लखवा गाट से दस फिट वाली मूर्थी यह दिखेंगे आगे और भी हैं ऐसी यह भी है गनेज जी बहुत बड़े कान के साथ में बनाए गी जोड़ी भी है कापी मूर्थी अब कि यह भी वैसी है लगबक आट फिट की अब गोड़े के साथ में हैं कि देखिए नंदी एक असूर है और गनेज जी जो की शंकर वहादेव के स्वरूप में है यहां पर आप स्री साई आर्ट यहां पर बहुत यूनिक मूर्थियां बनाई जाती है यह उसी में से हैं यह बहुत संदर संदर मूर्थियां यहां जितनी भी मूर्थियां आप देख रहे हैं यह सब के सब लगवाग आट से दस मूर्खियां और चार फिट पांच फिट चौड़ी मूर्खियां इस तरफ भी आए रहे हैं कि यह काम चल रहा है अब इस तरफ में कर दो